हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं study channel. BEd versus BTC का मामला दोस्तों आज इलाहाबाद हाई कोर्ट में लगा था 4 अगस्त को। आज क्या हुआ कोर्ट में आपको जानकारी दी जाएगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक और ज़रूरी सूचना, समय आ गया है दोस्तों TGT PGT की बेहतरीन तैयारी करने के लिए और EXAMpuR लेकर आ गया है TGT PGT के लिए एक बहुत ही बेहतरीन कोर्स। यहाँ पर SST, political science, math, commerce, Sanskrit, Hindi, English, sociology और साइंस जैसे सब्जेक्ट शामिल हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है EXAMpuR ऐप का, क्लिक करिए, ऐप को इंस्टॉल करिए और टीचिंग वाले सेक्शन में आपको TGT PGT के कोर्स देखने को मिल जाएंगे। अभी दोस्तों एक बड़ा डिस्काउंट चल रहा है, यदि आप कूपन कोड हमारा यूज करते हैं स्टडी फाइव ज़ीरो यानी स्टडी फिफ्टी, तो आपको 50% का छूट मिलेगा। 4000 का कोर्स आपको 2000 रुपये में ही मिल जाएगा। एक बार चेकआउट करिए, बहुत सारे फ्री कोर्सेज भी वहाँ पर अवेलेबल हैं। तो आपको पता ही है कि प्रतीक मिश्रा ने रिट लगाई हुई है इलाहाबाद हाई कोर्ट में। रिट नंबर है पंद्रह बारह ऑब्लिक दो हज़ार बाईस और आज की सुनवाई के बाद इसकी अगली डेट लगा दी गई है 16 अगस्त को। मामला आपको पता ही है, राजस्थान की जोधपुर हाई कोर्ट ने बीएड को लेवल वन यानी प्राथमिक से बाहर कर दिया। उसी ऑर्डर को इलाहाबाद हाई कोर्ट में भी लगाया गया है, लेकिन आज इस मामले में कोई भी फैसला देखने को नहीं मिला और इसकी अगली डेट 16 अगस्त लगा दी गई है। चूँकि ये मामला पहुंच चुका है सुप्रीम कोर्ट में, राजस्थान के बीएड अभ्यर्थी सुप्रीम कोर्ट में गए हुए हैं और वो मांग कर रहे हैं कि उन्हें प्राथमिक में एलिजिबल किया जाए। तो जब तक सुप्रीम कोर्ट से कोई फैसला नहीं आएगा, इलाहाबाद हाई कोर्ट हो या अन्य राज्यों के हाई कोर्ट हो, वहाँ से कोई भी फैसले अब देखने को नहीं मिलेंगे। क्योंकि इलाहाबाद हाई कोर्ट में जिस ऑर्डर का आधार बनाया गया है वो मामला खुद सुप्रीम कोर्ट में सुना जा रहा है। यदि इलाहाबाद हाई कोर्ट कोई ऑर्डर दे भी दे और सुप्रीम कोर्ट से उसके अलग ऑर्डर आ जाए तो अंतिम और सर्वोच्च फैसला तो सुप्रीम कोर्ट का ही होगा। इसी वजह से इलाहाबाद हाई कोर्ट में बार बार डेट लगाई जा रही है और 16 अगस्त को भी कोई भी उम्मीद नहीं है कि कोई फैसला यहाँ से देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी सुप्रीम कोर्ट में अगली डेट नहीं लगी है किस डेट को सुनवाई होनी है। महत्वपूर्ण है सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट का फैसला। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यूपी टेट 2021 बीएड के रिजल्ट पर जो स्टे लगाया था वो स्टे अभी भी बरकरार है, वो जारी रहेगा। सुप्रीम कोर्ट में अभी अगली डेट की सुनवाई फिक्स नहीं हुई है। पूरे देश के छात्रों की नज़र सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर है, चाहे वो बीएड के अभ्यर्थी हों, डीएलएड या बीटीसी के अभ्यर्थी हों। ये मामला अब काफ़ी बड़ा हो चुका है और बहुत सारे छात्रों का भविष्य सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पर डिपेंड है। जो भी जानकारी और अपडेट निकलेगी आपको सूचना दिया जाएगा। आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।